नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Sarkari Gyan4You में। दोस्तों बात करने वाले हैं बहुत ही महत्वपूर्ण खबरों के संबंध में, चाहे वो यूपी UPSSSC की हो, चाहे वो यूपीपीसीएस की हो। वीडियो शुरू करने से पहले जो मेरे चैनल पर नए व्यूअर्स हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको किसी भी भर्ती को लेकर कोई भी ऑथेंटिक न्यूज़ सबसे पहले मिल जाए। दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं upsssc के official notice के संबंध में। देखिए, आपको मैंने बताया था तीन चार दिन पहले और कल भी बताया था कि upsssc का एक official notice आपको इसी सप्ताह देखने को मिल जाएगा और वो जो आपका official notice होगा वो होगा वन दरोगा भर्ती के सिलेबस को लेकर। जी हाँ दोस्तों, वन दरोगा भर्ती का सिलेबस upsssc ने जारी कर दिया है और आप देख सकते हैं दोस्तों, जो मैंने आपको बताया था सिलेबस, बिल्कुल वही सिलेबस आया है। और इस परीक्षा में मैंने आपको बोला था कि जीएस और हिंदी बिल्कुल भी ना पढ़ें, ठीक है, और वही बात का प्रमाण आपको मैं देने वाला हूं। देखिए, ये नोटिस जारी हुआ है, इसमें कुल जो प्रश्न होंगे वो आपके 100 क्वेश्चन होंगे, कुल 100 नंबर के होंगे, टाइम 2 घंटे का होगा और वन बाई फोर की नेगेटिव मार्किंग होगी। ठीक है दोस्तों, रही बात इसमें टॉपिक्स की, तो कुल मिलाकर दोस्तों इसमें 26 टॉपिक हैं। ठीक है, और टॉपिक आपके सामने है, राष्ट्रीय वन नीति है, राष्ट्रीय वन्य जीव कार्य योजना है, राष्ट्रीय उद्यान वन्य जीव विहार है, आरक्षित वन और संरक्षित वन है। ये आप देख सकते हैं पूरे 26 के 26 टॉपिक ये आपके सामने हैं। ठीक है, और आपको मैंने बताया भी था कि जीएस और हिंदी बिल्कुल भी इसमें आने वाली नहीं है, इसलिए जो छात्र वन दरोगा बनने का सपना देख रहे हैं ना, वो जीएस और हिंदी बिल्कुल भी ना पढ़ें। ठीक है दोस्तों, तो ये आपका सिलेबस जारी हो चुका है और ये आपका परीक्षा पैटर्न है और इसी महीने में आपको एग्जाम डेट भी देखने को मिल जाएगी। ठीक है, एग्जाम डेट के लिए आपको ज़्यादा वेट नहीं करना, इसी महीने में हर हाल में वन दरोगा भर्ती की परीक्षा की डेट भी जारी कर दी जाएगी। ठीक है दोस्तों, दोस्तों अब बात कर लेते हैं upsssc के परिणाम को लेकर। देखिए, परिणाम को लेकर बहुत बड़ी खबर है और बड़ी खबर यह है कि 3 परिणाम आपको इसी महीने में देखने को मिल जाएंगे। और आपको मैंने कल की वीडियो में भी और 3 दिन पहले वीडियो बनाई थी और आपको साफ-साफ बता दिया था कि upsssc इस महीने में कम से कम 3 परिणाम जारी करने जा रहा है। एक परिणाम आपका कंप्यूटर ऑपरेटर का होगा, एक परिणाम आपका एएसओ का होगा, ठीक है दोस्तों, और एक परिणाम आपका होगा फॉरेस्ट गार्ड का। ये तीनों परिणाम की जानकारी है upsssc इसी महीने में जारी कर देगा और upsssc की तैयारी पूरी है इन परिणामों को, तीनों परिणामों को इसी महीने में जारी करने की। ठीक है, और आपको मैंने बताया भी था कि upsssc अपनी पटरी पर आ जाएगा और पटरी पर आता हुआ नजर आ रहा है और ये परिणाम आपको इसी महीने में देखने को मिल जाएंगे और बहुत जल्द आपको एक और official notice परिणाम को लेकर देखने को मिल जाएगा। यानी कि 7 दिनों के अंदर अंदर इन तीनों में से एक परिणाम आपको हर हाल में देखने को मिलने वाला है।
ठीक है दोस्तों। दोस्तों अब बात कर लेते हैं पीसीएस 2023 के विज्ञापन को लेकर। तो भैया पीसीएस 2023 का विज्ञापन आपका फरवरी महीने के तीसरे सप्ताह में जारी कर दिया जाएगा और ये official notice UPPSC ने डाल दिया है। यानी कि जो यूपीपीएससी का नोटिस जारी हुआ है उसमें जो है आपका पीसीएस 2023 का विज्ञापन जो है 15 फरवरी और 25 फरवरी के बीच में जारी कर दिया जाएगा। और जो इसका सिलेबस है, जो इसमें वैकल्पिक विषय हैं, उनको हटाकर ही ये सिलेबस जारी होगा और इसका विज्ञापन जारी होगा। देखिए विज्ञापन जारी होने में इसलिए समय लग रहा है क्योंकि इसमें वैकल्पिक विषय को हटाया जा रहा है। ठीक है दोस्तों, ये हो गया आपकी न्यूज़ यूपी ट्रिपल एस सी को लेकर। और हाँ, आपको एक बात और बता दूं, यूपी ट्रिपल एस सी से आपको बहुत जल्द एक और नोटिस देखने को मिलेगा। ठीक है दोस्तों, और आपको मैंने बताया भी था कि फरवरी के महीने से यूपी ट्रिपल एस सी में काफ़ी आपको तेजी देखने को मिलने वाली है और उसका प्रमाण आपके सामने मिल चुका है। दोस्तों ये खबर है यूपी ट्रिपल एस सी से न्यूज़ को लेकर और किसी भर्ती को लेकर जो भी जानकारी मुझे मिलेगी आपको सबसे पहले एकदम ऑथेंटिक जानकारी मेरे चैनल पर दे दी जाएगी। यही न्यूज़ थी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर सकते हैं और अपने काम की ऐसी और वीडियोस पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन बटन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। जय हिंद, जय भारत।